Exercise 1.2 question number 5। पांच rational numbers हमें निकालने हैं टू बाई थ्री और फोर बाई फाइव के बीच में। Second part minus three by two and five upon three के बीच में। फर्स्ट पार्ट शुरू करेंगे सबसे पहले। तो हमारा पहला वही रीति रिवाज जो होता है, हमेशा दोनों के डिनोमिनेटर को सेम करो, और दोनों के डिनोमिनेटर को सेम करने के लिए क्या करते हैं हम, मल्टीप्लाई कर देते हैं एक दूसरे से। Okay, it would be four upon five, five को थ्री से मल्टीप्लाई एंड थ्री को फाइव से मल्टीप्लाई, इंटू फाइव इंटू फाइव और इंटू थ्री इंटू थ्री। ऊपर मल्टीप्लाई क्यों किया मैंने दोनों के न्यूमरेटर्स को? क्योंकि जिन नंबर से मैं डिनोमिनेटर में मल्टीप्लाई करता हूँ उन्हीं नंबर से मैंने न्यूमरेटर में मल्टीप्लिकेशन करना होता है, ताकि इनकी वैल्यू कांस्टेंट रहे। Okay, then next step, five two ज़ा ten upon fifteen and twelve upon fifteen. Okay, अब टेन अपॉन टेन अपॉन फिफ्टीन और ट्वेल्व अपॉन फिफ्टीन के बीच में हम पांच rational numbers निकालना थोड़ा हमारे लिए मुश्किल है या इम्पॉसिबल है ऑलमोस्ट। तो मैं इनको थोड़ा मॉडिफाई कर दूंगा इन भाई साहब को। मॉडिफाई करके क्या करूंगा मैं, हमेशा मैंने बताया कि अगर आपको फाइव rational numbers निकालने हो तो उससे एक नंबर ज़्यादा से मल्टीप्लाई करना है, किसको, डिनोमिनेटर को इन दोनों के। ओके, तो सबसे पहले टेन अपॉन फिफ्टीन है, फिफ्टीन को मैं सिक्स से मल्टीप्लाई करूंगा तो ऊपर भी सिक्स से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। Then and twelve upon fifteen है तो फिफ्टीन को भी यहाँ पे सिक्स से मल्टीप्लाई और ऊपर भी सिक्स से मल्टीप्लाई। देन टेन सिक्स सिक्सटी अपॉन फिफ्टीन सिक्स नाइन्टी एंड ट्वेल्व सिक्स सेवेंटी टू अपॉन अगेन फिफ्टीन सिक्स नाइन्टी। ओके, सो हमारे पास यहाँ दो नंबर्स आ गए, sixty upon ninety and seventy two upon ninety. अब आराम से निकल जाएंगे भाई इनके बीच में कोई भी पांच rational numbers. तो सिक्सटी से आगे काउंट करना शुरू करेंगे हम, तो ये हो जाएगा sixty one upon ninety, sixty two upon ninety, sixty three upon ninety, sixty four upon ninety and sixty five upon ninety. तो ये हमारे पांच rational numbers आ गए किन के बीच में, इन दोनों नंबर्स के बीच में। और ये दोनों नंबर्स क्या थे, two upon three and four upon five. अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम आते हैं, minus three upon two and five upon three. Okay, बीच में एक बॉर्डर बना देते हैं। चलिए अगेन यहाँ पे सेम स्टेप करना है हमें, दोनों के पहले हमें डिनोमिनेटर को इक्वल करना है। Minus three upon two, denominator equal कैसे करेंगे, टू को थ्री से मल्टीप्लाई कर दो भाई, एंड फाइव अपॉन थ्री में थ्री को टू से मल्टीप्लाई कर दो इंटू टू। ओके, ये हो जाएगा आपका माइनस थ्री थ्री ज़ा नाइन अपॉन थ्री टू ज़ा सिक्स and five two ज़ा टेन अपॉन थ्री टू ज़ा सिक्स। अब यहाँ पे भी हमें कितने निकालने हैं, पांच rational numbers निकालने हैं। तो भाई थोड़ा यहाँ पे हमारे लिए आसान है, क्यों? क्योंकि हमारे जो यहाँ पे नंबर है वो एक नेगेटिव में है और एक पॉजिटिव जा रहा है। तो आराम से मैं माइनस नाइन से towards right of the number line शुरू करूंगा, from nine towards right of the number line. तो ये हो जाएगा minus eight upon six, minus seven upon six, minus six upon six, minus five upon six. एक पॉजिटिव इंटीजर भी ले लेते हैं तो नाइन अपॉन सिक्स। ओके, ये हो गए मेरे पांच rational numbers, one two three four five, five rational numbers किसके बीच में? इन दोनों नंबर्स के बीच में। और ये दो नंबर्स कौन से थे हमारे, हमेशा ध्यान रखना, मैंने इन दो नंबर्स को मॉडिफाई करके इन दो नंबर्स में कन्वर्ट किया ताकि मेरी नंबर्स के बीच में रेंज बढ़ जाए और जितने मुझे rational numbers निकालने हैं उतने आराम से मिल जाए। ओके, एंड अब इसका थर्ड पार्ट जो मैंने पिछली वीडियो में छोड़ दिया था और एडिटिंग करते हुए याद आया कि ये भी बनाना है। तो खैर one upon four and one upon two, वही सेम हमें चीज़ करनी है यहाँ पे, दोनों का हम डिनोमिनेटर सेम करेंगे। फोर को टू से मल्टीप्लाई करना है एंड टू को फोर से मल्टीप्लाई करना है। या आप इसमें एक और चीज़ कर सकते हो बड़ी इंटरेस्टिंग, वो ये कर सकते हो कि यहाँ पे तो फोर है ही ऑलरेडी, इस टू को आप केवल टू से मल्टीप्लाई कर दो और ऊपर भी टू से मल्टीप्लाई कर दो। ओके, सो हमें पांच rational numbers निकालने थे, तो ये हमारा हो गया one upon four and two one ज़ा टू, टू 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 ज़ा फोर। ओके, अब हमें पांच rational numbers निकालने हैं, तो हम इसको किससे मल्टीप्लाई करेंगे, सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे। ओके, तो ये हो जाएगा मेरा one upon four into six into six and two upon four into six into six. अब ये हो जाएगा मेरा सिक्स अपॉन सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर। यहाँ पे मैं एरो डाल के कर सकता हूँ, सॉरी, सिक्स वन ज़ा सिक्स अपॉन सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर एंड सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व अपॉन सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर। ओके, अब हमारे पास एक बहुत लंबी रेंज खुल गई है सिक्स से लेकर ट्वेल्व तक के बीच में। इसमें से मैं कोई भी पांच rational numbers लिख सकता हूँ, से seven upon twelve, eight upon twelve, nine upon twelve, ten upon twelve and eleven upon twelve. तो ये जो मेरी पूरी की पूरी नंबर्स की रेंज है ये किसके बीच में आएगी, इन दोनों नंबर्स के बीच में। और ये दोनों नंबर्स मेरे एक्चुअली में कौन से नंबर्स थे, ये दोनों नंबर्स थे। Okay, so that was it. Thank you, take care and have a nice day.